नमस्कार दोस्तों, आज के समय में anaconda को ही दुनिया के सबसे बड़े सांपों में गिना जाता है, क्योंकि ये कई फीट लंबे और विशालकाय होते हैं, जो किसी बकरी या हिरण को सीधे निगल जाने की क्षमता रखते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि daynosour के काल में पाए जाने वाले titanoboa नाम के सांप anaconda से भी कई गुना विशाल होते थे। titanoboa को धरती पर मौजूद अब तक का सबसे बड़ा सांप माना जाता है और इसी वजह से इसे monster snake भी कहा जाता है। daynosour के समय सभी विशाल जीव जंतु 6 करोड़ साल पहले धरती पर उल्कापिंड गिरने के वजह से मारे गए थे। titanoboa ये सांप इतना बड़ा है कि किसी बड़े मगरमच्छ को भी निगल सकता है। दरअसल titanoboa को भी daynosour के साथ ही विलुप्त मान लिया गया था, लेकिन वैज्ञानिक मानते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी नदी अमेज़न नदी में ये सांप आज भी जिंदा रह रहा है। माना जाता है कि यह सांप 50 फुट लंबा और 4 फुट चौड़ा है। कहा जाता है कि titanoboa सांप का वजन करीब 1500 किलो तक होता था। साल 2009 में कोलंबिया में खुदाई के दौरान इस विशालकाय सांप के कई जीवाश्म मिले थे। इस जीवाश्म की जांच की गई और उसके आधार पर यह अनुमान लगाया गया कि उस सांप की लंबाई करीब 42 फीट और वजन करीब करीब 1100 किलो रहा होगा। इस विशालकाय सांप का आखिर titanoboa ही क्यों रखा गया? दरअसल इस सांप का नाम टाइटैनिक जहाज के नाम पर रखा गया है, क्योंकि titanoboa भी टाइटैनिक जहाज की तरह ही विशाल था। ये सांप अपने समय में मौजूद सभी सांपों में सबसे बड़ा था। अब titanoboa सांप जिंदा है या नहीं, ये तो इसके बारे में दावे करने वाले वैज्ञानिक ही जानें, क्योंकि इसके बारे में अब तक कोई पुष्टि हो नहीं पाई है। हालांकि इतना ज़रूरी है कि अमेज़न नदी इतनी बड़ी और लंबी है कि titanoboa जैसे किसी सांप को ढूंढ पाना लगभग नामुमकिन ही है, क्योंकि amazon jangle और यह नदी इतने विशाल है कि इनके अंदर घुसने की हिम्मत कोई नहीं जुटा पाता।